आज ही doubtnet app download करें doubtnet पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics और biology doubts का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत video solution पाओ download now देखे question क्या अपका? question है find the equation of circle circle की equation निकालिए which is passing through 3 points दे रखे हैं आपको 1,2, 3,-4 and 5,-6 x तो सबसे पहले अगर circle की equation बोले हम वो क्या होती है? वो होती है x-h का whole square plus में y-k का whole square is equals to r square ठीक है? जहाँ पे h और k क्या होते हैं आपके center point जहाँ पे h, k यह क्या होते हैं आपके? यह होते हैं center point ठीक है? या फिर center बोल सकते हो और r क्या होता है? radii r क्या होता है? radii ठीक है तो सबसे पहले पहला point क्या है आपका? पहला point है 1,2 1,2 मतलब x और y की value दे रखी है ठीक है? तो equation put करेंगे तो यह क्या हो जाएगा? 1-h का whole square plus 2-k का whole square is equals to r square तो यहाँ से equation क्या हो जाएगी आपकी? यहाँ से equation बन जाएगी 1-2h plus का h square plus में 4-4k square minus का 4k plus का k square ठीक है? plus का k square is equals to r square तो यहाँ से पहले equation क्या बन जाएगी आपकी? यह तो 1 और 4, 5 हो जाएगा 5-2h minus का 4k is equals to r square minus h square minus का k square यह हो गई आपकी equation number 1 ठीक है? यह हो गई आपकी equation number 1 जो किस point से पास कर रही है आपकी? 1,2 से अब बात कर लेते हैं दूसरे point की ठीक है? दूसरा point क्या है आपका? 3, minus 4 ठीक है? तो यह क्या आजाएगा आपके पास? यह आजाएगा 3, minus 4 x की value 3 ठीक हो जाएगा 9 minus का 6h plus h square plus का 16 ठीक है? plus का 8k plus यह क्या हो जाएगा? plus का k square is equals to r square के बरापर तो equation क्या बन जाएगी? आपकी equation बन जाएगी 9 plus 16 जोगी कितना हो जाएगा? 25 minus का 6h plus का 8k is equals to r square minus का h square minus k square यह होगी आपकी equation number 2 यह होगी आपकी equation number 2 अब बात करते हैं third point third point क्या है आपके पास? वो है 5, minus का 6 तो यहाँ से equation क्या बनेगी आपकी? यह बन जाएगी 5 मतलब 25 minus का 10h plus का h square plus 36 plus में यह क्या हो जाएगा? plus में 12k ठीक है? plus में k square is equals to r square तो equation क्या बन जाएगी? 25 plus 36 कितना हो जाएगा? 61 minus 10h plus में 12k is equals to r square minus h square minus का k square यह हो गई आपकी equation number 3 यह हो गई आपकी तीने equation अब हम यहाँ से क्या बोल सकते हैं? equation 1 or 2 equal 2 or 3 equal तो यहाँ से यह हो जाएगा आपका 5 minus 2h minus का 4k equals to 25 minus का 6h plus का 8k एक तो यह हो गया और दूसरा क्या हो जाएगा? दूसरा हो जाएगा आपका 25 minus का 6h plus का 8k is equals to 61 minus 10h plus में 12k ठीक है? ठीक है? तो यह रही है आपकी दो equation अब इनको substitute करेंगे, solve करेंगे तो यह क्या हो जाएगा? h और k की form में? यह हो जाएगा आपका 4h minus 12k is equals to 20 ठीक है? और यहाँ से हमारी equation आजएगी h minus 3k h minus 3k is equals to 5 यह हो गई आपकी equation number A ठीक है? यह हो गई आपकी equation number A ऐसी हम क्या करेंगे? ऐसी हम this side को solve करेंगे तो यहाँ पर क्या आजाएगा? आपका यहाँ आजाएगा 4h minus 4k 4h minus 4k is equals to 36 ठीक है? तो यहाँ पर equation क्या बन जाएगी? आपकी h minus k is equals to 9 ठीक है? यह बन गई आपकी equation number B तो यह भी shade कर दिया हमने equation A और equation B से हम क्या find कर लेंगे? h और k क्या find कर लेंगे? h और k तो यहाँ से आपका h और k कितना आजाएगा? जब आप इसमें substitution लगाओगे तो क्या आजाएगा? k तो आजाएगा आपका किसके बराबर 2 के बराबर और h की value कितनी आजाएगी आपकी? h की value आजाएगी 11 तो यहाँ से आजाएगा आपका h और k तो h और k की value आप first, second या third first, second या third किसी में भी put करेंगे तो यहाँ से क्या आजाएगा आपका? यहाँ से आजाएगा r square की value तो r square कितना आजाएगा आपका? जब value put करोगे तो r square कितना आजाएगा? value putt करके देखना आप कितना आजाएगा हमारे पास equation क्या थी equation थी 1-h का square plus 2-k का square is equals to r square अब यहाँ पे h कितना है 11 और k कितना है 2 तो r square कितना आगए यहाँ आजाएगा आपका 100 तो यहाँ से क्या आगए आपका r square भी आगए ठीक है r square भी आगए k का whole square is equals to r square h k और r की r square की value putt कर देंगे तो equation क्या आजाएगी आपकी equation आजाएगी x minus 11 का square plus में y minus 2 का square is equals to 100 तो यह क्या हो गई आपकी यह हो गई आपकी equation of equation of circle अब अगर आप इसको simplify और simplify करना चाहो तो इसको simplify कर सकते हो कैसे solve कर देते हैं इसको तो यह क्या हो जाएगा आपका यह हो जाएगा x square plus में y square minus का 22x ठीक है minus का 4y ठीक है plus में 121 plus में 4 minus का 100 is equals to 0 तो equation क्या बन जाएगी आपकी equation बन जाएगी x square plus y square minus का 22x minus का 4y ठीक है यह हो जाएगा 21 plus का 25 is equals to 0 तो यह होगी आपकी equation of circle ठीक है या तो यह वाली equation बोलो या उपर वाली बोलो दोनों क्या है सेम है तो यह होगी आपका या तो ऐसे answer बोलो या तो ऐसे answer बोलो ठीक है Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करे डाउटने टाप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आच चारसो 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 पर